नमस्कार, मैं हूं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। अगर आप भी ration card धारी हैं और राशन हर महीने उठाते हैं तो आपके लिए हमारे पास एक अहम जानकारी है। कई बार ऐसी खबरें निकल करके सामने आती रही है कि ration card धारकों को डीलर राशन देने में आनाकानी कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में ration card धारियों को जितना मिले उतने में ही संतुष्ट करना पड़ता है, क्योंकि इसके अलावा उनके पास कोई और विकल्प मौजूद ही नहीं होता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि अब डीलर के मनमौजी नहीं चलने वाली है, क्योंकि अब राशन से जुड़ी किसी भी शिकायत का समाधान आप खुद कर सकेंगे। केंद्र सरकार की तरफ से राज्यों के हिसाब से helpline नंबर जारी कर दी गई है। आप इन नंबरों पर कॉल करके डीलर के खिलाफ अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। Bihar के लोग 1800-3456-194 पर कॉल करके ration card से जुड़ी कोई भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। इतना ही नहीं, अगर आप ऑनलाइन काम करना चाहते हैं तो भी आपके पास ऑनलाइन माध्यम से शिकायत करने का विकल्प तो मौजूद है ही, क्योंकि आप अपने राज्य के हिसाब से toll free number national food security portal के link N F S A dot G O V dot I N slash state underscore U T underscore toll underscore free underscore A A पर जाकर सभी राज्य के नंबर निकाल सकते हैं। कई बार ऐसा देखा गया है कि ration card के लिए आवेदन ऑनलाइन करने के बाद भी कई कई महीनों तक ration card धारियों को उनका कार्ड ही नहीं मिल पाता है। ऐसे ही स्थिति में आप इसकी शिकायत भी टोल फ्री नंबर पर कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि ration card एक ऐसा दस्तावेज है जिसके जरिए सस्ते में राशन उठाने का काम किया जाता है। कोरोना काल में यही ration card वरदान साबित हुआ है, क्योंकि इसी कार्ड की मदद से लाखों लोगों ने काम धंधा बंद होने के बावजूद राशन उठाने का काम किया, जिससे कम से कम ration card धारकों को खाने के लिए मोहताज नहीं होना पड़ा था। सरकार भी इसी कोशिश में थी कि कोरोना काल जैसे माहौल में ration card धारियों को कोई परेशानी ना हो, इस बात का खास ध्यान रखा जाए। लेकिन सरकार की तरफ से तमाम दिशा निर्देश जारी करने के बावजूद कई ऐसी शिकायतें निकल करके सामने आती रही हैं कि डीलरों ने अपनी मनमौजी के कारण लोगों को कम राशन दिया, जिससे डीलर तो धन कुबेर बनते गए, लेकिन आम लोगों के सामने खाने पीने की समस्या उत्पन्न हो गई। लोगों को इन्हीं समस्याओं को ध्यान में रखते हुए Bihar सरकार समेत केंद्र सरकार ने अहम कदम उठाया है और लोग अपनी शिकायत सीधा प्रशासन तक पहुंचा सकते हैं, इसकी योजना बनाई है। जिससे एक बात तो तय है कि आने वाले समय में कोई भी डीलर अपनी मनमर्जी का नहीं कर सकेंगे। साथ ही लोग जितनी निर्धारित है उतनी ही राशन को उठा सकेंगे। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।